नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव और हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Baat Apne Desh Ki. और Baat Apne Desh Ki इसलिए कार्यक्रम का नाम है क्योंकि इसमें हम जो भी बात करते हैं वो सीधे देश से जुड़ी होती है। और आज जो हमारा मुद्दा है वो मुद्दा है शिक्षा नीति, यानी शिक्षा। वैसे हमारे देश में जो शिक्षा की नीति है वो बहुत पुरानी चली आ रही है। अगर हम बात करें पुराने युग की, पुराने काल की, तो वैदिक नीति चली आ रही थी, वैदिक शिक्षा नीति थी, वेदों का ज्ञान हम लोगों को दिया जाता था। उसके बाद फिर जो नीति आई वो गुरुकुल शिक्षा की आई। गुरुकुल में लोगों को, लोग बच्चे पढ़ने जाते थे और उनको गुरुकुल का ज्ञान मिलता था, उसमें भी वैदिक नीति ही थी और वेदों का ज्ञान वहां पर दिया जाता था। कोई एक से आठ और मैट्रिक इस तरह की व्यवस्था नहीं थी। उसके बाद जब गुरुकुल भी अपडेट हुए तो गुरुकुल अपडेट होकर बने संस्कृत महाविद्यालय और संस्कृत विद्यालय, जहां पर बच्चों को गुरुकुल की शिक्षा के अलावा व्यायाम की शिक्षा, खेलकूद की शिक्षा, शास्त्रों की शिक्षा, हथियारों की शिक्षा यानी शस्त्रों की शिक्षा और तमाम शिक्षाएं दी जाती थी। और साथ ही साथ सारी शिक्षा दी जाती संस्कृत माध्यम से। जो माध्यम था वो संस्कृत का माध्यम था, यानी जो शिक्षा का जो मुख्य भाषा थी वो संस्कृत भाषा थी, यानी देवनागरी लिपि, शुद्ध भाषा में हम उसको कहते हैं देवना, देवनागरी लिपि, यानी संस्कृत भाषा। क्योंकि अगर जो हिंदी कन्वर्जन भी माने या हिंदी बदलाव भी माने तो संस्कृत भाषा से ही निकल कर आया है। उसका संस्कृत कई भाषा में, अवधि में भी गई, तमाम चीज़ों में उसका बदलाव हुआ है और शब्द बनाए गए हैं, पर जो मुख्य भाषा रही वो संस्कृत भाषा रही, यानी जो शिक्षा की भाषा रही वो संस्कृत रही। उसके बाद जो शिक्षा की भाषा में परिवर्तन हुआ तो परिवर्तन हुआ आया हिंदी और अलग अलग जो राज्यों में अलग अलग भाषाएं, जैसे हमारे देश में भाषाएं अठारह भाषाएं हैं। और साथ ही साथ फिर जो बदलाव हुआ वो बदलाव हुआ इंग्लिश, यानी अंग्रेजों की जो, जो भाषा थी वो थी अंग्रेजी, और अंग्रेजी भाषा में हमारे शिक्षा होने लगी, और जिसके लिए अलग अलग बोर्ड भी बनाए गए, सीबीएसई और आईसीएसई। और साथ ही साथ जो हमारा यूपी बोर्ड है या एमपी बोर्ड है, जो अलग अलग राज्यों के बोर्ड है, उनमें भी दो प्रकार के पाठ्यक्रम शुरू किए गए, यानी उनमें भी प्रश्न पत्र दो भाषाओं में आता था, एक भाषा हिंदी और एक भाषा अंग्रेजी। यानी कुल मिलाकर अंग्रेजी भाषा का प्रश्न पत्र देश के प्रत्येक राज्य के जो बोर्ड होता है उस बोर्ड में आता है। और साथ ही साथ जो आईसीएसई और सीबीएसई है उसमें भी बोर्ड परीक्षा में जो भी प्रश्न आते हैं वो इंग्लिश माध्यम से आते हैं। तो ये इंग्लिश माध्यम राज्यों में भी लागू रहा विकल्प के रूप में, और जो आईसीएसई और सीबीएसई शिक्षा माध्यम है उसमें भी लागू रहा। अब अगर हम बात करें कि जो शिक्षा लगातार बन रही है, शिक्षाओं में परिवर्तन हो रहे हैं, नीति अब आ गई है फाइव थ्री थ्री फोर की, जो एक नई नीति है, देश की नई शिक्षा नीति है। और इस नीति के अलग तमाम तरह के साक्षरता अभियान, स्कूल चलो अभियान देश में चलाए जाते रहे हैं, राज्य में चलाए जाते रहे हैं। और एक नए अभियान की अभी हाल में शुरुआत हुई है चार अप्रैल 2022, यानी उत्तर प्रदेश में स्कूल चलो अभियान, जिसकी शुरुआत कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपने दूसरे कार्यकाल के मुश्किल से हफ्ते भर के बाद ही, यानी 25 तारीख को शपथ ली और हफ्ते भर बाद उन्होंने इसकी पुनरावृत्ति और एक ढांचा सही तैयार किया और एक एजेंडा बनाया कि 100 दिन में हमको अपना कार्य, जो कार्यकाल है उसको बेहतर दिखाना है कि अगर जनता ने हमको जनादेश दिया है हमारे, तो हम भी उनके जनादेश के साथ न्याय करेंगे कि जनता ने तमाम मुफ्त के बारों को अलग करते हुए हमको स्पष्ट जनादेश दिया और हम उसके साथ न्याय करेंगे। और हम 100 दिन के अभी शुरुआती एजेंडा रख रहे हैं जिसमें हम रोजगार से लेकर शिक्षा से लेकर संचारी रोग अभियान से लेकर तमाम शुरू यानी अभियानों की शुरुआत करेंगे। तो इसके तहत आज 4 अप्रैल 2022 को स्कूल चलो अभियान की शुरुआत की। क्या अभियान रहा, देखते मेरी रिपोर्ट।
जनता की परेशानियों का होगा समाधान। दूसरे कार्यकाल में फिर लगा जनता दरबार। स्कूल चलो अभियान को मिली रफ्तार। स्कूल चले हम से गूंजेगा यूपी। यूपी में सीएम योगी आदित्यनाथ का जनता दरबार एक बार फिर से शुरू हो गया है। योगी के दूसरे कार्यकाल का ये पहला जनता दरबार है। हालाँकि सीएम योगी स्कूल चलो अभियान के लिए श्रावस्ती में थे। ऐसे में राजमंत्रियों और अधिकारियों ने जनता की समस्याओं को सुनकर उसका समाधान निकालने की कोशिश की। उधर शिक्षा की जरूरत और उसकी अहमियत को समझते हुए श्रावस्ती में मौजूद सीएम योगी ने स्कूल चलो अभियान की शुरुआत की। सीएम योगी ने बच्चों को अपने हाथों से भोजन कराया और उन्हें सर्टिफिकेट बांटे। उन्होंने बड़े ही सजग भाव से बच्चों को तोहफा देकर उनका उत्साहवर्धन किया। बच्चों के मास्क लगे होने के बावजूद उनकी खुशी आंखों से साफ झलक रही थी। अपने संबोधन के दौरान सीएम योगी ने हर विधायक को एक स्कूल गोद लेने के लिए कहा।
हम लोग फिर से स्कूल चलो अभियान के इस कार्यक्रम के साथ जुड़ रहे हैं। मैं इस अवसर पर सभी प्रदेश की अपनी इस भावी पीढ़ी नौनिहाल बच्चों का हृदय से स्वागत करता हूं। उन सब का मैं स्कूल चलो अभियान के अवसर पर हृदय से मैं उनका अभिनंदन भी करता हूं।
योगी आदित्यनाथ सीएम बनने से पहले जब गोरखपुर के सांसद थे तब भी वो जनता दरबार का आयोजन करते थे। इस दौरान वो अपने लोकसभा क्षेत्र के लोगों की समस्याओं को सुनकर उनका निपटारा करते थे। लेकिन सीएम बनने के बाद वो लखनऊ में अपने सरकारी आवास पर जनता दरबार का आयोजन करने लगे। इस दौरान कोई भी व्यक्ति अपनी किसी भी समस्या को लेकर सीएम के सामने पहुंच सकता था। सीएम का जनता दरबार कार्यक्रम और स्कूल चलो अभियान उनके पहले कार्यकाल में भी काफी हिट रहा था।
इस वक्त मैं मौजूद हूँ मुख्यमंत्री आवास के ठीक बाहर।
आपको बता दें कि मुख्यमंत्री जनता दरबार लगाए हुए हैं। पिछली सरकार में भी जनता दरबार लगाई गई और इस सरकार के गठन के बाद पहली बार जनता दरबार लगाया गया है। आपको बता दें कि इस जनता दरबार में सम्मिलित होने के लिए अपनी समस्याओं को निदान को लेकर यहाँ सैकड़ों की संख्या में लोग मौजूद हैं जो दूर दराज से आकर अपनी समस्याओं को निदान को लेकर मुख्यमंत्री से मिलेंगे और साथ ही साथ उनसे अपने समस्याओं के समाधान को लेकर बात करेंगे। वहीं आप देख सकते हैं कि संख्या जो है वो काफ़ी अच्छी खासी दिख रही है। कहीं ना कहीं देखा जाए तो ये लोग अगर अपने जिलों में जो अधिकारी हैं वो इनकी समाधान दिला देते तो ये संख्या ना होती, बल्कि अब आप देखिए कि हालत ये है कि ये अपनी समस्याओं को लेकर आज मुख्यमंत्री आवास के बाहर पहुंचे हुए हैं। मेरे साथ एक लोग मौजूद हैं, आप अपना नाम बताएं।
हमारा नाम लालचंद है।
कहाँ से आए आप?
इलाहाबाद जिला के रहने वाले हैं, ग्राम अमिलिया है। हमारा लालापुर थाने के दरोगा जी हमारे मुसलमान के साथ विरोध करके, यादव जी हैं, शेर सिंह नाम है, और हमको बड़ा बेइज्जती हमारा कर दिया दरोगा जी ने। हाँ, बहुत तकलीफ।
आप पुजारी हैं?
हाँ, वहाँ मंदिर के मुसलमान को अंदर घुसेड़ते हैं ऐसा। इसको हम फोटो दिया है दरखास्त, सुनाई नहीं हो रही, मन भेंट नहीं हुआ या और इसमें से आधा फाड़ के ले लिए हैं मंत्री जी।
मुख्यमंत्री से मिले हैं, क्या बोले हैं वो?
और शेर सिंह नाम है, लालापुर थाना के दरोगा जी हमको बड़ा बेइज्जती कर दिए हैं।
मिले नहीं, मिलने के लिए मैं प्रयास कर रहा हूँ। हमारे घर नदी के कटान से, हम जिला बलिया के रहने वाला हूँ और ग्राम सभा भोजपुरवा हमारा तहसील बांसडीह है और वहाँ से हमने आया मुख्यमंत्री जी से पाँच किलोमीटर नदी थी, अब नदी हमारे करीब 200 गज में रह गई है और अब तक अगर इस पर कार्रवाई नहीं, ठोकर नहीं बना गया तो कम से कम तेरह सौ जनसंख्या है, अढ़ाई सौ गाँव है, बेघर हो जाएगा। इसीलिए मुख्यमंत्री जी के पास हम अपने ये लेके ग्राम प्रधान के पैड पर मैं लेके आया हूँ।
अच्छा, आप, आप तमाम
सूबे की कमान थामने के बाद योगी अपने घोषणा पत्र में किए गए दावों और वादों को पूरा करने में जुट गए हैं। एक तरफ जनता दरबार कार्यक्रम के जरिए लोगों की समस्याएं सुनी जा रही हैं, वहीं दूसरी तरफ स्कूल चलो अभियान से बच्चों के भविष्य को उज्जवल बनाने की भी कोशिश हो रही है।
कैमरामैन दीपक के साथ विभांशु, prime tv लखनऊ।
तो देखा आपने किस तरह से उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपने दूसरे कार्यकाल में बहुत सजग है और जनता के जनादेश का न्याय करते हुए लगातार अलग अलग एजेंडा बनाकर काम करने की शुरुआत उन्होंने कर दी है, चाहे संचारी रोग नियंत्रण अभियान हो और चाहे स्कूल चलो अभियान हो। पर सबसे बड़ी बात यह है कि अगर स्कूल चलो अभियान की हम शुरुआत कर रहे हैं तो उसमें भी एक बड़ा परिवर्तन जरूरी है। जरूरी कैसे है कि अगर हम कोई नीति बनाते हैं तो उस नीति का बेहतर क्रियान्वयन होना बहुत आवश्यक है और साथ ही साथ जो स्कूल है उनको हम कैसे उच्च स्तरीय बना पाएं जिससे कि लोगों का जो निजी स्कूल के प्रति झुकाव है वो झुकाव कम हो और लोग महंगी शिक्षा से बच सकें। और साथ ही साथ जब सभी लोग और सभी माध्यम के लोग और सभी यानी वर्ग के लोग, चाहे वो उच्च शिक्षा, चाहे उच्च वर्ग हो, चाहे मध्यम वर्ग हो और चाहे निम्न वर्ग हो, सभी वर्गों के लोग एक बच्चे एक साथ वहाँ पढ़ेंगे तो निश्चित रूप से एक जो एक जो समानता है वो भी आई खास, और साथ ही साथ जो हमारे प्रदेश के देश के प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालय है उनकी स्थिति भी सुधरेगी, उनकी दशा भी सुधरेगी। तो निश्चित रूप से जो उत्तर उत्तर प्रदेश में स्कूल चलो अभियान की शुरुआत हुई है उसमें नीतियों की भी जरूरत है। अब हम बात करते हैं नीतियों की। तो सबसे पहले जो नीति है वो नीति है कि आपको वहां की जो बिल्डिंग है उस बिल्डिंग को देखना होगा कि बिल्डिंग कैसी है, क्योंकि हम देखते हैं कि जो प्राइवेट निजी स्कूल है उनकी बिल्डिंग बहुत अच्छी तरह बनाई जाती है। भाई पैसे की कमी तो है नहीं, फंड हमारे यहाँ भी है और शिक्षा पे बेहतरीन व्यय हो रहा है। और नई शिक्षा नीति के तहत तो कहा जा रहा है कि राज्य और केंद्र सरकार मिलकर अपने छह परसेंट जीडीपी को शिक्षा के क्षेत्र में व्यय करेगी। ये नई शिक्षा नीति के तहत है। तो निश्चित रूप से शिक्षा नीति में बहुत बड़ा एक फंड भी रहेगा और उसको फंड को लाभ देना है देश के नौनिहालों को, यानी देश के आने वाले भविष्य को। और साथ ही साथ सारे व्यवस्थित करना पड़ेगा, चाहे स्कूल हो, चाहे उच्चतर माध्यमिक विद्यालय हो, चाहे कॉलेज हो। अब बात करते हैं कि नीति में कैसे अमूल परिवर्तन। सबसे पहले संस्थागत ढांचा है उसको दुरुस्त करना होगा। हमको अपने जो भी स्कूल है, प्राथमिक स्कूल है, उनको इस तरह से बनाना होगा कि वो बच्चों को आकर्षित कर सके, चाहे उनमें बेहतरीन बिल्डिंग हो, चाहे में रोचक तत्व से उसको पेंट किया जाए, चाहे उसमें खेलकूद के सामान हो, चाहे उसमें झूले हो और तमाम ऐसी व्यवस्था हो जिससे कि एक उच्च आय वर्ग, एक मध्यम आय वर्ग और एक निम्न आय वर्ग भी वहाँ पर लोगों को आकर्षित कर सके और उनके बच्चे भी वहाँ पढ़ सके। तो निश्चित रूप से पहले तो संस्था का ढांचा हो गया। इसके बाद अगर बात करते हैं तो हमारे देश में कहा जाता है कि आपको यूनिफॉर्म भी मिलेगी, मोजे भी मिलेंगे, जूते भी मिलेंगे, बस्ते भी मिलेंगे, स्वेटर भी मिलेंगे। अगर हम इसकी बात करें तो पिछले साल उत्तर प्रदेश सरकार ने पिछले दो सालों से कह रहे हैं कि हम ये बांट रहे हैं और बांटा भी, पर साथ ही साथ हमको ये भी देखना है कि अगर हमको बेहतर रूप से करना है तो बेहतर रूप से करने के लिए हमको एक बात स्पष्ट करनी होगी कि हम उसको और बेहतर कैसे करें। बेहतर कैसे करें? आपने एक अनुमान लगाया कि ग्यारह सौ रुपये में आप बच्चों को यूनिफॉर्म, जूते, मोजे और बस्ता और स्वेटर दे सकते हैं। ये यथार्थ रूप में, प्रैक्टिकल रूप में संभव नहीं है, क्योंकि इसकी आपको समीक्षा करनी पड़ेगी। समीक्षा इसलिए करनी पड़ेगी क्योंकि आज के समय में दो जोड़ यूनिफॉर्म के लिए पैसा चाहिए, बस्ते का भी पैसा चाहिए, जूते मोजे का पैसा चाहिए। अगर एक ऑलमोस्ट मान के चले, एक पूरा मान के चले तो कम से कम इसमें आपका दो हज़ार रुपये का खर्चा आएगा, डेढ़ से दो हज़ार रुपये का खर्चा आपका आएगा। अगर आप ठीक ठाक बैग लेते हैं, अगर आप यूनिफॉर्म लेते हैं, जोड़ जोड़ी जूते लेते हैं, मोजे लेते हैं, तो लगभग लगभग डेढ़ से डेढ़ से दो हज़ार रुपये खर्चा आएगा। तो आपको इस खर्च की समीक्षा करनी पड़ेगी और इसमें बदलाव करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपको बेहतर रूप से उनको क्रियान्वयन करना है, वो बच्चों को देना है, देश के भविष्य यानी नौनिहालों को। और साथ ही साथ अब अगर बात करें कि जो अध्यापकों की नियुक्ति की, तो आप संविदा शिक्षकों के सहारे ये स्कूल चलो अभियान को गति नहीं दे सकते। भाई संविदा शिक्षक है, आपने उनको एक माध्यम से रखा, एक उनकी वेतनमान है, एक उनका माध्यम है और एक उनका तरीका है और एक, एक उनका समय है। पर जब हम किसी भी संस्था में एक प्रकार से फुल टाइम अध्यापक रखते हैं और एक स्थायी तौर पर रखते हैं, तो उसका एक अलग ही हिसाब किताब है, उसका एक अपना अलग ही तरीका है। तो निश्चित रूप से खैर अगर संविदा पर रखते हैं, आजकल संविदा का चलन भी चल रहा है, तो बेहतर तरीके से शिक्षा नीति होनी चाहिए। और एक बेहतर, जैसे अब हम देखते हैं सी टी जी टी हो गया और सी टेट हो गया, तमाम तरह के शिक्षा प्रतियोगिता हो गई है, अध्यापक की प्रतियोगिता यानी जो प्रतियोगिता हो गई है और उनके टेस्ट हो गए हैं, परीक्षाएं हो गई हैं, जिसके माध्यम से आपको अब सरकारी नौकरी में आना पड़ेगा। अगर आप सरकारी नौकरी चाहते हैं तो आपको सी टेट जैसी प्रतियोगी परीक्षाएं निकालनी होगी। सी टेट हो गया, टेट हो गया, तमाम तरह की परीक्षा है। तो निश्चित रूप से शिक्षा का स्तर हम बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं और जो एक न्यूनतम अर्हता है वो भी आपके ग्रेजुएट हो, उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएट हो, उसके बाद बीएड होना चाहिए, बैचलर एजुकेशन होना चाहिए, एमएड भी होता है, बैचलर ऑफ एजुकेशन भी होता है। उसके बाद फिर एक जो आपकी प्रतियोगी परीक्षा होती है वो होती है आपकी सेट और टी टेट। तो अब सरकार बेहतर शिक्षक अर्हता परीक्षा तो करा रही है, पात्रता परीक्षा करा रही है, पर उनकी नियुक्ति नहीं हो पा रही है। कई पर पद पुराने भी खाली रहे, कई ई डब्ल्यू एस के भी खाली रहे और हम तमाम तरह का प्रदर्शन पिछली समय आपने देखा लगातार होता रहा है। अब सरकार को इस प्रदर्शन की तरफ भी ध्यान देना होगा और आपको समीक्षा करनी पड़ेगी पड़ेगी कि आपको कौन से पद कहाँ भरने हैं और कैसे भरने हैं, क्योंकि पद तो भरने बहुत आवश्यक है। बिना पद भरे आप स्कूल चलो अभियान को गति नहीं दे सकते हैं। केवल यूनिफॉर्म देकर, केवल संस्था का ढांचा को मजबूत कर आप ये बड़ा युद्ध नहीं जीत सकते। आपको अगर वास्तव में देश की साक्षरता को, उत्तर प्रदेश की साक्षरता को, आबादी को हिसाब से उसको बड़ा करना है तो आपको कुछ महत्वपूर्ण परिवर्तन करने पड़ेंगे। जैसा मैंने आपको बताया कि आपको खाली पद को भरना होगा। खाली पदों को भरे बिना आप इस अभियान की सफलता की सोच भी नहीं सकते। तो यहाँ पर पद भी भरने पड़ेंगे और साथ ही साथ आपको यह भी देखना होगा कि जो निजी स्कूल है वो भी लगातार जो अभिभावक हैं उनके जेब पर कैसे चला रहे हैं, उनका कोई मापदंड नहीं, कोई रूपरेखा नहीं। इतना महंगा कोर्स होता है, इतनी महंगी किताबें होती हैं, इतना महंगा उनका हिसाब किताब होता है, इतना महंगा उनका जो एक निर्धारित ढांचा होता है, चाहे एडमिशन फीस हो गई, चाहे कॉलेज फी, फीस हो गई, चाहे प्रैक्टिकल फीस हो गई, इस तरह की तमाम ट्यूशन फीस, तमाम ऐसी फीसें हैं जिसके माध्यम से वो निश्चित रूप से अभिभावकों को लूट रहे हैं और कैसे चला रहे हैं। तो एक नीति उस पर भी आपको बनानी पड़ेगी कि जो निजी स्कूल है उनकी नर्सरी से लेके और हाई स्कूल इंटर तक, जो भी स्कूल हाई स्कूल है, जो भी इंटर हो, उसकी एक फीस निर्धारित होनी चाहिए, चाहे वो सीबीएसई माध्यम से हो और चाहे वो आईसीएसई माध्यम से हो। तो देश की सरकार को, जो हमारे देश की सरकार है, केंद्र सरकार है, राज्य सरकार है, इनको कुछ बेहतर फैसले लेने होंगे, फैसले लेने होंगे नीति को लेके। जो फीस नीति है वो भी बनानी पड़ेगी। केवल देश की नीति फाइव थ्री थ्री फोर बनाकर आप स्कूल चलो अभियान या देश में साक्षरता मिशन को मजबूत नहीं कर सकते, क्योंकि कुछ अगर सरकारी विद्यालय में जा रहे हैं, कुछ प्राथमिक विद्यालय में जा रहे हैं, कुछ निजी स्कूल में जा रहे हैं, और निजी स्कूल का भी यहाँ पर हिसाब बड़ा दूसरा है। कुछ स्कूल है वो मिशनरीज है, कुछ स्कूल है जो प्राइवेट है, कुछ स्कूल और प्राइवेट है, कुछ स्कूल बहुत बड़े हैं। तो यहाँ पर भी कुछ प्ले सेंटर है, कुछ इस तरह से स्कूल है जो ठीक ठाक है, यानी उनको निजी भी नहीं कहेंगे, सरकारी भी नहीं कहेंगे, वो बीच का एक तबका उन वहाँ पर जाता है जिसकी मध्यम आय वर्ग है। तो यहाँ पर जो भी निजी स्कूल है उनका भी एक लेबल बना के रखा गया है। तो इन लेबलों को तोड़ना बहुत ज़रूरी है। ज़रूरी इसलिए है कि सबने अपने अपने ढांचों को, अपनी जो फीस की निर्धारितता है वो अलग अलग कर रखी है। कोई कितनी लेता है, कोई कितनी लेता है, यहाँ पर फीस का कोई समानता है ही नहीं। तो सबसे बड़ी बात है जो हमारे सीबीएसई और आईसीएसई के जिम्मेदार हैं, उनको सबसे पहले जो उनके बोर्ड को मानते हैं, जो उनके बोर्ड का अध्ययन करते हैं, जो उन बोर्ड के हिसाब से चलते हैं, तो उनकी जिम्मेदारी है कि उनकी फीस निर्धारित करें कि नर्सरी में क्या फीस होगी, केजी में एक में, कक्षा एक में, दो में, तीन में, एक समानता फीस होनी चाहिए जो जो सिस्टम पूरे देश में लागू होना चाहिए। ऐसा नहीं कि केवल और केवल आप इस सिस्टम को केवल एक विशेष राज्य में राजी कर दें या दूसरे राज्य में लागू कर दें। ये आपका सिस्टम देश के प्रत्येक राज्य में लागू हो, जो भी सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड को फॉलो कर रहा हो, जो उस माध्यम से पढ़ाई करा रहा हो। देखिए यूपी बोर्ड में तो जो पेमेंट है या जो फीस है वो निर्धारित है कि बच्चों को इतनी फीस लगेगी, हाई स्कूल बच्चों को इतनी फीस लगेगी, इंटर बच्चों को इतनी फीस लगेगी। पर जो हमारे सीबीएसई और आईसीएसई माध्यम है उनमें फीस निर्धारित नहीं है और वो अपने मन से, मनमर्जी से फीस ले रहे हैं। उनके यहाँ व्हीकल की अलग फीस है, ट्यूशन की अलग फीस है, एडमिशन फीस अलग है। तो यहाँ पर और वो अपने हिसाब से उसको बढ़ा भी देते हैं और फिर कहते हैं सरकार का आदेश। सरकार फीस के मामले में कोई आदेश नहीं देती, सरकार नीति बनाती है। सरकार कहती कभी नहीं कहती कि आपको इतनी फीस लेनी है, कि सरकार नहीं चाहती कि अभिभावकों को चेप कर कजी चलाई जाए। सरकार केवल स्कूल चलो अभियान चलाती है, सरकार शिक्षा नीति बनाती है, पर सरकार ये नहीं कहती कि आप फीस कितनी ले रहे हैं, और ना ही सरकार फीस बढ़ाने को आपको, फीस आप अपने स्वयं के विवेक पर बढ़ाते हैं, अपने खर्चे के हिसाब से बढ़ाते हैं, और बिल्कुल सही बात है। तो मेरा मानना यहाँ पर यह है कि अगर आप स्कूल चलो अभियान चला रहे हैं या साक्षरता मिशन चला रहे हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसी बड़ी बड़े आप टैग के साथ बड़ी बड़ी कोशिशें कर रहे हैं और उसका लाभ भी दिख रहा है और वो चीज़ें धरातल पे उतर भी रही हैं। और जो समाज का जो तबका जो अभी तक अशिक्षित होता था वो निश्चित रूप से शिक्षित भी हो रहा है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि सरकार की जो योजना है उसका कोई क्रियान्वयन नहीं हो रहा है, उसका लाभ नहीं मिल रहा है। पर लाभ जितना सरकार खर्च कर रही है उस हिसाब से उतना लाभ नहीं मिल पा रहा है, जो अपने आप में कम करना है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि अगर हम नीति बना रहे हैं और नीति से समीक्षा बहुत जरूरी है। तो समीक्षा करना इसलिए जरूरी है कि अगर समीक्षा हम नहीं करेंगे तो हमारी जितनी भी नीति है उनका कोई फायदा नहीं है। अगर हम स्कूल चलो अभियान चला रहे हैं तो हमको नीति बनानी पड़ेगी कि जो बच्चों को हमें ड्रेस बांट रहे हैं, यूनिफॉर्म बांट रहे हैं, मोजे जूते बांट रहे हैं, किताबें बांट रहे हैं, बस्ता बांट रहे हैं, तो उनका शुल्क क्या होना चाहिए और वो किस माध्यम से उनके अभिभावकों तक जाए, कम से कम कितना पैसा होना चाहिए। पिछली बार ग्यारह सौ रखा गया तो उसको थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा। और ये ग्यारह सौ वाली बात अगर जो भी राज्य चला रहा हो निश्चित रूप से उनको एक समीक्षा करनी चाहिए, एक प्रैक्टिकल उनको करना चाहिए कम से कम कितने रुपए में ये सामान आपका आ जाएगा, क्योंकि कम से कम दो जोड़ी यूनिफॉर्म, जूते मोजे और साथ ही साथ बस्ता अगर आप लेते हैं तो उसके लिए ठीक ठाक पैसा आपको खर्च करना पड़ता है। तो सरकार को निश्चित समीक्षा भी करनी चाहिए कि इसका भुगतान कितना होना चाहिए। और साथ ही साथ जो अन्य बोर्ड माध्यम है, चाहे सीबीएसई हो, आईसीएसई हो, कम से कम इनकी एक फीस निर्धारण होना चाहिए। ये नीति सरकार को जरूर बनानी पड़ेगी, क्योंकि अगर आप फीस निर्धारण नहीं करेंगे तो ऐसे ही लोगों का शोषण होता रहेगा। क्योंकि प्राइवेट स्कूल अपने अपने माध्यम से अपना फीस निर्धारण करते हैं और फीस में समरूपता बिल्कुल नहीं होती है, समानता बिल्कुल नहीं होती है और खामियाजा भुगतती है देश की आम जनता। तो यहाँ पर देश की जो सरकार है, चाहे वो केंद्र सरकार की बात करें चाहे राज्य सरकार की बात करें, उनको ये नीति बनानी पड़ेगी कि फीस में समरूपता हो और जो भी सीबीएसई आईसीएसई बोर्ड के माध्यम से शिक्षा दे रहे हैं, बच्चों को पढ़ा रहे हैं, स्कूल खोले हुए हैं, उनकी एक फीस निर्धारित होनी चाहिए कि आपको इतनी फीस, इससे ज़्यादा आप फीस नहीं ले सकते। और साथ ही साथ जिस तरह से हम देख रहे हैं कि खेलकूद और तमाम एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज यानी अन्य चीज़ों को बढ़ावा दिया जा रहा है, तो निश्चित रूप से जो व्यवस्थाएं निजी स्कूलों में है वो सरकारी स्कूल में भी हो। क्योंकि हम लगातार देखते हैं कि सरकारी स्कूल कम नहीं है, पर सरकारी स्कूल को एक संस्थागत रूप से उनका ढांचा मजबूत करने की जरूरत है, उनको निजी स्कूल के तहत बेहतर करने की जरूरत है, चाहे साफ सफाई की बात हो, चाहे सैनिटेशन की बात हो, चाहे हाइजीन की बात हो और चाहे बेहतर खेलकूद के सामान की बात हो। अगर वास्तव में आपको स्कूल चलो अभियान को बेहतर करना है, जैसा कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि हंड्रेड परसेंट यानी सौ परसेंट नामांकन होना जरूरी है प्राथमिक और उच्चतर विद्यालयों में। तो नामांकन होगा कैसे? जब लोग आपकी तरफ झुकेंगे, जब लोग आपकी अच्छाइयों से, आपके स्कूल की जो बेहतर होती स्थिति से प्रभावित होंगे, तभी वो अपने बच्चों को वहाँ पढ़ाएंगे और तभी आपका सौ परसेंट नामांकन होने का जो सपना है वो पूरा हो पाएगा। और साथ ही साथ तमाम परिवर्तन भी जरूरी है। और जैसा कि उन्होंने कहा है कि जो भी बेहतर स्कूल बेहतर करेगा, नामांकन होगा, तो वहाँ के प्रधानाचार्य को भी प्रोत्साहित किया। निश्चित रूप से बहुत बेहतर कदम है, पर यहाँ पर आपको स्कूल के संस्थागत ढांचे में, स्कूल की व्यवस्थाओं में, स्कूल की आर्थिक स्थिति में, स्कूल की जो एक इंफ्रा है उसको, स्कूल की व्यवस्थाएं हैं, चाहे वो कॉपी किताबें हो, चाहे वहाँ पर बैठने की व्यवस्था हो, चाहे कमरों की व्यवस्था हो, चाहे खेलकूद की व्यवस्था हो, तो चाहे खेल के मैदान की व्यवस्था हो, सारों को बेहतर करना पड़ेगा। और साथ ही साथ अगर हम खेलकूद की बात करते हैं, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ की बात करते हैं, उसके लिए भी हमको बेहतर रूप से उसको समायोजन करना पड़ेगा और जो हमारे प्राथमिक और उच्चतर विद्यालय हैं उनको इतनी बेहतर तरीके से विकसित करना पड़ेगा कि देश का उच्च आय वर्ग, मध्यम आय वर्ग और निम्न आय वर्ग तीनों के बच्चे एक साथ पढ़ सके और तभी देश में समानता का एक स्तर स्थापित हो पाएगा और सीबीएसई, आईसीएसई माध्यम की जो प्रति लोगों का झुकाव है वो कम हो सकेगा और हमारे देश के प्राथमिक उच्चतर विद्यालय के बच्चे भी बहुत आगे बढ़ेंगे। और निश्चित रूप से जो उनको कम समझा जाता है कि नहीं वो गांव के स्कूल है, चाहे वो गांव का स्कूल हो, चाहे कस्बों का स्कूल हो, चाहे शहर का स्कूल हो, चाहे बड़ी राजधानी का स्कूल हो, सारे रूप स्कूलों में एक रूपता हो, एक तरीका हो, एक डिजाइन, एक व्यवस्था लागू की जाए, जिससे लगे कि हाँ कोई परिवर्तन ना दिखे कि ये गांव का स्कूल है कि शहर का स्कूल है कि राजधानी का स्कूल है। एक समरूपता, एक यथार्थ और एक समानता के हिसाब से अगर हम शिक्षा नीति को लागू करेंगे तो निश्चित रूप से हमारे देश में स्कूल चलो अभियान की जरूरत ही नहीं पड़ेगी और हमारे देश के ज़्यादा से ज़्यादा आबादी सही तरीके से शिक्षित होगी और एक बेहतर विकास का ढांचा तैयार होगा भारत का। तो आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
आपका।